नमस्ते दोस्तो मैं हूँ परवी नाना और आपका स्वागत है अलगो क्राप के ट्रेडिंग टिटोरियल के नही वीडियो में आज हम बात करेंगे अलगो ट्रेडिंग के स्ट्राइडिजीस के पेरामीटर्स के बारे में और ये समझेंगे कि कैसे हम इसको आप्टिमाइजेशन कर सकते हैं और अपनी ट्रेडिंग में आपको इस तरीके से क्या नया प्रस्पेक्टिव मिलेगा तो जो वीवर्स हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो सबसे पहले समझते हैं कि पैरामीटर्स क्या होते हैं तो दोस्तों जब भी कोई हम इंडिकेटर को अपलाई करते हैं जैसे हमारे प्लैटफॉर्म पर आप देखेंगे कि प्रीडिफाइन स्ट्रेटिजीस दी होई हैं जो कि MACD, RSI, Moving Average, Moving Average, Crossover वगेरा वगेरा तो इन स्ट्रेटजीस में कुछ स्पेसिफिक नंबर सेट करना पड़ता है जो आपके बाई और सेल के सिगनल को डिटर्माइन करता है यह नंबर जो होते हैं जो हम सेट करते हैं वही पैरमीटर्स होते हैं अब इसमें पैरमीटर्स में Fast और Slow पैरमीटर्स होते हैं तो जो Fast पैरमीटर्स होते हैं यानि कि जैसे कि आप अगर Moving Average का Indicator देखो Crossover का तो उसमें आपको दो Input मिलते हैं Fast Moving Average और Slow Moving Average Fast Moving Average का मतलब होता है कि Quick Period का मतलब कि कम Period का अगर हम पैरमीटर्स उसमें दो Moving Average में रखते हैं तो उसको हम Fast केते हैं और ज्यादा Period का रखते हैं तो उसको हम Slow केते हैं जैसे कि अगर आपने 5 लिखा Fast में और Slow में आपने 25 लिखा तो इसका मतलब Fast Parameter आपका हो गया पांच का और Slow Parameter होगा 25 का इस तरीके से हम जो पैरमीटर्स को Set करते हैं Fast Parameter जल्दी रियक्ट करते हैं Market के Changes पर जबकि Slow Parameter थोड़ा सा धीरे रियक्ट करते हैं और इसका Impact आपकी Strategy के Signal पर पड़ता है Parameter Selection को सही होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि यह Decide करता है कि आपके Strategy कितना Responsive है और Market के Fluctuations के साथ कैसे Deal करेगी अगर आपने Fast Parameter चूज किया है तो आप ज़्यादा Sensitive Signals पाएंगे लेकिन वहाँ पर False Signals का Risk भी बढ़ जाएगा Slow Parameter पर आपको ज़्यादा Reliable Signals मिल सकते हैं लेकिन वहाँ पर Signals थोड़ा Late आते हैं तो अब यह सवाल है कि कैसे करें Optimize Parameters को और इसके लिए आपको Historical Data पर Back Testing करना होता है आपको देखना होगा कि Selected Parameters Past Market की Conditions में कैसे Perform करते हैं या उन्होंने किस तरीके से Perform किया है आपका एम हमेशा यह होना चाहिए कि आपको Maximum Profit मिले और Loss Minimize हो और Number of Signals भी ज़्यादा ना हो ताकि आपकी जो Brokerage है वो कम लगे और आपको Profit ज़्यादा मिले एक और Important Point है Strategy Performance को Regular Check करना Market Conditions बदलते रहते हैं इसलिए आपको अपनी Strategies का Time to Time Update करना पड़ेगा अगर आप देखते हैं कि कोई Strategy अब काम नहीं कर रही है तो उसे Refine करना या नया Parameters से उसको Set करके Check करना होगा तो अगर आप चाहते हैं कि वही Parameters को कैसे Check करें कैसे Parameters लगाएं क्या करें तो उसका मैं आपको Practical करके दिखाता हूँ कि Fast Parameter और Slow Parameter करने से Strategy में क्या फरक आता है और अगर आपको Back Test करना है तो आप किस तरीके से कर सकते हैं और अगर आपको Algo करना है तो भी आप किस तरीके से कर सकते हैं तो वीडियो बहुत इंट्रेस्टिंग है आगे बढ़ते हैं और देखते हैं Practical में किस तरीके से इसको किया जा सकता है तो दोस्तों practical जानकारी के लिए अब हम यूज करेंगे platform का जिसका नाम है trading view trading view बहुत help करता है traders की यह सब चीज़ा करने में analysis करने में because वाग सारी चीज़ा इस पर आपको free में अब हम इसमें कोई भी एक इंडिकेटर अपलाई करते हैं और देखते हैं कि किस तरीके से इंडिकेटर का यहां पर plot होने के बाद आपको show होता है तो अभी यहां पर कुछ basic indicators लगे हुआ है इनको हम हटा देंगे अब यहां पर हम use करते हैं तो किसे माली बैंक निफ्टी इसमें कोई इंडिकेटर आपको अल्रेडी अपलाई है अब इसमें हम लगाएंगे moving average का indicator जो कि सबस्याद आसान है जादतर लोगों को moving average के बारे में पता होता है अब यह आप देख सकते है moving average simple इसको हमने apply किया है तो अब यह चार्ट में हमें इंडिकेट कर रहा है कि कब-कब में buy आया है और कब-कब में sell आया है यानि कि trend कब bullish रहा है और कब bearish रहा है अब इसमें जो parameters है इम में के वो क्या है यहां पर देखिए आप length जो है वो 9 है यानि कि 9 period का moving average है कि 9 period से क्या मतलब है इसका मतलब यह है कि माल लिजे हमने इसको यहां से start किया तो अब यह क्या खरेगा एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ candles के close price को उठाएगा इसका मतलब है कि 9 candle का closing price है उसको उठाएगा और उसको जोड़ेगा और उसको 9 से divide कर देगा इसलिए लिया है क्योंकि इसका formula विल्कुल आसान है तो आपको समझाने में भी आसानी रहेगी तो अभी क्या करेगा 9 candle का data जो निकलके आएगा 9 candle को जोड़के जो rate आएगा उसको divide by 9 करके जो price आएगा उसको एक point बन जाएगा वो यहां पर यह point जो कर रही है यहां से क्या है कि अब इसका formula यह है कि अगर price जो है वह moving average से उपर चल रहा है तो इसका मतलब है कि market में bullish trend है और अगर price moving average से नीचे चल रहा है तो इसका मतलब market में bearish trend है यह तो हो गया इसका explanation अब हम ने जो वीडियो बनाया है वो parameters के बारे में यानिके fast और slow parameters के बारे में उसके बारे में भी जानते हैं बाकि यह तो आपको समझ में आ गया होगा और simple तरीके से अगर आपको समझना है तो आप बस इतना समझ लिए अगर moving average के उपर candle move हो रही है तो वह buying है moving average के present कर रहा है वो 9 पीरेड की साब से कर रहा है 9 पीरेड यानिकि 9 candle के calculation अगर हम 9 पीरेड को और कम कर देते हैं कि 3 4 5 कर देते हैं तो उससे इसमें क्या फरक आएगा यहां पर देखिए अभी मैं इसको 5 कर दिया तो 5 करने के बाद यह और ज्यादा price moving average जो है वो price यानि candle से बह तो recommendations थी buy की और sell की वो अब बढ़ गई है पहले के मुकाबले पहले अगर यहां चार्ट में 5 signal थे अब वो बढ़के 10 हो गए हैं या उससे भी ज्यादा हो गए हैं इससे क्या होता है कि frequently trades लेंगे आप और इससे कि false trade का जो है वो chance बढ़ जाएगा अब अगर माल लोग आप चाहते हैं कि false trade को थोड़ा कम करें और थोड़ा long term perspective में जाएं तो आप इसको थोड़ा और बढ़ा देंगे यानि कि अब इसको जैसे पहले 9 था फिर हमने 5 किया तो हमने 5 किया उसका मतलब हमने parameters को fast किया अब हम parameter को slow करेंगे तो slow के लिए हम इसक इसको apply करेंगे तो आप देखोगे कि अब price जो है वो दूर हो गया moving average से जिससे कि उपर और नीचे के chances कम हो गया है मतलब अब इसमें आप देखोगे तो trend आपका यहाँ पर take buy sell buy और sell इस तरीके से यहाँ पर trend move कर रहा है तो यह होता है parameters का खेल यानिकर आप parameter को slow करते हैं तो आपकी जो signals की frequency है वो भी कम हो जाती है अगर आप इसको fast करते हैं तो signals की frequency बढ़ जाती है अब इससे फरक क्या पढ़ता है जो लोग market में scalping करते हैं like उनको चाहिए कि एक दिन में कम से कम 10 trade तो होने ही चाहिए वो fast parameter use करते हैं क्योंकि उसमें जल्दी जल्दी उनकी position बनती है जल्दी जल्दी निकलता है trade उनका तो जो scalping नहीं करते नॉर्मल trading करते हैं वो थोड़ा slow parameters यूज करते हैं because उनको एक दो trades ही करना है और उसमें ही उनको जो profit या loss book करके निकल जाना है तो यह moving average का indicator का मैंने आपको धारन दिया इसके लावा और भी बहुत सारे indicators है जिनको आप लगा सकते हैं उधारन के लिए ज्यादातर traders जैसे super trend बहुत यूज करते हैं तो अभी हम अगर super trend इस पर अप्लाई करते है super trend में अप्लाई किया तो super trend की indicator में आप देखेंगे कि अभी जो parameters है दस और तीन क्या है super trend में 10-3 यहां पर लिखा हुआ ATR length और factor तो factor जो है उसको कई कई जगे आपको multiplier लिखा मिलता है कई जगे factor लिखा मिलता है और ATR, ATR मतलब average true range अब एक average true range से high और low की range निकाले जाती है उसके साबसे indicator काम करता है mathematical formula अगर आपको इसका देखना हो तो आप Google से search करके देख सकते हैं वो आपको मिल जाएगा बहुत ही simple होता है but हमारा मुद्धा जो है वो parameters के बारे में है हमारा मुद्धा यह नहीं है कि इंडिकेटर कैसे काम करता है इसको और भी हम अगर update करते हैं जैसे 10 को अगर आप इसको और fast करना चाहेंगे जितना भी आप indicators के जो पैरामीटर ने उनको कम करते हैं तो वह fast होते जाते हैं इतने भी आप उनको बढ़ाते हैं तो अगर आप इसको जितना कम करोगे आपके signal बनने के chances उतने ही ज्यादा रहेंगे आप जिसको जितना increase करोगे सिगनल बनने के चांसिस उतने ही आपके सम रहेंगे तो अब यहां पर आप देखको मैंने इसको 5 और 1 किया तो अब इसने कितने सारे सिगनल बना दिये यहां पर यहां पर अगर आप स्कैल्पिंग करते हैं यानि कि आपको चाहिए एक दिन में पास्ट्रेड हो जाएं तो आ करेंगे तो आप सिगनल ज मिलेंगे और अगर आप स्लोव स्टाइज श् Sea तो आसधा vaard करेंगे तो आपको सिगनल मिलेंगी आप सिगनल बेसी करने वना भुइस होते हैं चारे इंडिकेेटर में यह चीज़ होते हैं अब इहां में बताओ कौन सा parameter use करें कौन सा क्या करें तो उनसे में यह क्याने चाहँगा कि हम लोग उनके पास हम जो हम फाइनेंशल सर्विस प्रोवाइडर में फिंटेक प्रोवाइडर में तो यहां हमारा जो काम है वो एक आपको software प्रोवाइड करना है रेकमेंडेशन्स वगेरा देने का काम होता है वो investment advisor का जो कि हम लोग नहीं है यार नॉट से भी रेजिस्टर इंवेस्टमेंट एडवाइजर तो हम आपको recommend नहीं कर सकते क्या कौन सा super trend लगाएंगे क्या पीरेट लगाएंगे क्या multiplier लगाएंगे लेकिन हम आपको यह वदा इस तरीके की चीजों के लिए हम आपकी मदद करते हैं तो यहां मैं आपको दाता हूं कि मालेजे आपको bank nifty में ही देखना है bank nifty का मालेजे आपको 15 मिनट का चार्ट देखना है और आपको देखना है कि 15 मिनट के चार्ट पे indicator super trend या कोई भी कैसे perform करता है तो मालेजे आप यहां पर जाएंगे और आपने super trend लिखा तो अब आपको क्या यूज करना है strategy यूज करना है backtest करने के लिए यह indicator है यह strategy है जिसमें यह up down arrow आते हैं वो strategy होती है तो जैसे आप strategy को apply करेंगे तो यहां पर आपको strategy का performance निकल के आ जाएगा यहां पर आपको long short long short दिखेगा त 10,479 रुपीज का profit आ रहा है ठीक है अब यह कौन से setting पर यहां पर setting आपको दी हुए है 10 और 3 की आप इसको fast करोगे तो signals बढ़ जाएंगे और profitability में भी फरक पड़ेगा आपका अब देखिए signals जो है वो आपके increase होगे total 142 signal होगे अगर हम यहां पर इसको वापस से 10 तीन करेंगे तो मैं आपको दिखाऊंगा दस और तीन करोगे तो signal जो वो कम हो जाएंगे यहां पर 140 signals हैं अभी 142 signals है तो दो signal कम होगे और यहीं पर अगर आप इसको और थोड़ा सा कम करेंगे जिससे हमने 5 और 1 किया था जिसमें बहुत सारी trades बन लेती तो अगर हम इसको 5 और 1 करेंगे तो आप देखेंगे कि जो performance है वो 500 पहुंच गया भी जो 140 था वो 500 हो गया इतने ज्यादा बनेंगे ब्रोकरेज भी उतनी ज्यादा आपके लगेगी उतने ज्यादा आपके charges लगेंगे तो अगर scamping नहीं करते और अगर आप normal trading करते हैं तो मैं recommend करूंगा कि parameters को slow use किया जाए fast ना किया जाए ताकि ज्यादा signal में बने आपको बार-बार market में इंटर क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ हो सब आप यहां से देख सकते हैं ट्रेड्स की list देख सकते हैं कब buy आया था कब sell आया था बाकी properties वगएरा इसमें सारी चीज़ें हैं तो आपको idea मिलेगा सारी बात है अगर मैं ही आपको समझा दूंगा तो फिर आपको मज़ा नहीं आए इसमें बस एक चीज़ है कि option का data नहीं मिलता है आपको cash और future का data मिल जाता है तो आप cash के symbol के साथ इसके साथ play कर सकते हो और आपको के बारे में थोड़ा जनकारी मिल जाएगा कि कौन से strategy कौन से parameters आपके लिए बढ़िया है अलग-अलग time frame अलग-अलग parameters पे आप थोड़ा सा play around कर सकते हो ताकि आपको better performance और better चीज़ा समझ में आप आएं कि आपके लिए profitable strategy कौन सी होगी आपके लिए profitable symbol कौन सा होगा वो चीज़ आप यूज़ कर सकते हैं दूसरा अगर मैं आपको suggest करना चाहूं तो मैं आपको ऐसा suggest करूँगा कि आप ऐसे symbol से में trade की थी है जिन आप डाउन आप डाउन इस format में चलते हैं तो आपको ज्यादा better मिलेगा तो दोस्तों आज का session यहीं पर ख़दम करते हैं मुझे आशा है कि आपको सब चीज़ better तरीके से समझ में आई होगी और आपको मजा आया होकर वीडियो देखके अगर अंग तक वीडियो देख रह तो दोस्तों इसका है अगले वीडियो में तब तक के लिए बाइ-बाइ टेक केर और हैपी टेडिंग